Hello and welcome friends, Google sheet सीखने की इस सीरीज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूं और आज की ये वीडियो गूगल शीट की है। आइए समझते हैं गूगल शीट में आज हम क्या सीखने वाले हैं। देखिए यहाँ पर जो डेटा है ये आपको दिखाई पड़ रहा होगा, ये कॉलम है, ठीक है, ये कॉलम है और यहाँ पर और रोल नंबर जो फिल हुआ है वो रो में फिल हुआ है, ठीक है। बाकी ये हेडिंग्स जो लिखी हुई हैं, roll number, students, computer, English, ये सारी जो है कॉलम्स के फॉर्मेट में लिखी हुई हैं। तो इसको हमें कन्वर्ट करना है। How to convert them, let's see. First of all हमें क्या करना है, इस पूरे डेटा को यहाँ से आप कॉपी कर लीजिए कुछ इस तरीके से, इसे सिलेक्शन में लीजिए और फिर यहाँ से राइट क्लिक कीजिए और इसको आप कॉपी कर लीजिए। आप कंट्रोल C प्रेस करके भी कॉपी कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम, ठीक है। अब इतना कर लेने के बाद यहाँ प्लस के साइन पे क्लिक कीजिए क्योंकि हम शीट को ऐड करना चाहते हैं, ठीक है। और फिर यहाँ पर राइट क्लिक कर दीजिए तो यहाँ पर आपको दिखाई पड़ेगा पेस्ट स्पेशल, और इस पेस्ट स्पेशल पर जाने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर पेस्ट ट्रांसपोज्ड दिया हुआ है तो आपको इसी पर सिंपली क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि रो कॉलम में कन्वर्ट हो गया है और कॉलम रो में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये देख लीजिए यहाँ पर ये जो ऊपर हेडिंग दिया हुआ था, मतलब कॉलम के फॉर्मेट में ये दिया हुआ था, वो रो के फॉर्मेट में आ गया है और ये रो के फॉर्मेट में दिया हुआ था तो ये कॉलम के फॉर्मेट में आ गया है। तो I hope कि ये बात आपको समझ में आ रही होगी कि ये कैसे मैंने किया। अगर आपको वीडियो ये अच्छी लगे तो आप इसे शेयर कर सकते हैं। Thank you for watching this video.